gajarkahalwa, गजरेला, गाजर पाक, न जाने कितने अलग अलग नाम। हर जगह अलग अलग नाम से पुकारे जाने वाली ये है सर्दियों की सबसे लजीज सौगात। शायद ही ऐसा कोई घर होगा जहाँ पे सर्दियों में gajarkahalwa ना बनाया जाता हो। तो मैं भी आज बना रही हूँ gajarkahalwa बहुत ही आसान से तरीके से। गाजरों को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था। अब बारी आती है इनको कट करने की। जी हाँ, यहाँ पे मैंने गाजरों को कसा नहीं है, यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। आप इनके बड़े-बड़े टुकड़े भी रख सकते हो, एक गाजर के दो या तीन टुकड़े भी रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने काफ़ी बारीक-बारीक गाजर काट ली थी, ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। अब बारी आती है इनको गरम-गरम पानी से वॉश करने की। अब इनको अच्छे से वॉश करके मैंने कुकर में डाल दिया है। अब एक गिलास पानी डालकर कुकर में लगानी है पंद्रह से बीस सीटियाँ और हमारी गाजर बहुत ही अच्छे तरीके से उबल जाएगी। देखिए, अगर आप गाजरों को कसकर हलवा बनाते हैं या फिर उबालकर हलवा बनाते हैं, बात एक ही होती है, टेस्ट वैसा का वैसा ही रहेगा। अब इनको उबालने के बाद मैंने यहाँ पे अच्छे से मैश कर लिया था। गाजरों को अच्छे से मैश करने के बाद अब इनको डाल देंगे कढ़ाई में और अब रख देंगे इसको गैस पर ताकि इसका पानी हम अच्छे से जला सकें। आपने देखा कितनी आसान सी ये प्रोसेस है। यहाँ पे मैंने लिया था बिल्कुल फ्रेश कोकोनट। अब इसको ग्राइंड करके मैं डाल दूँगी हलवे में। ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है, अगर आपका मन हो तो आप डाल सकते हो। कोकोनट से हलवे में काफ़ी अच्छा क्रंची क्रंची टेस्ट आ जाता है। और यहाँ पे मेरे हस्बैंड ने मुझे एडवाइस दी थी हलवे को अंगीठी पर बनाने की, और यहाँ पे मैंने पूरा दो किलो दूध इसमें डाल दिया है। आप इसको गैस पर भी भून सकते हो, उसमें बहुत ही कम समय में आपका gajarkahalwa बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। हमने हलवे को अंगीठी पर इसलिए भूना है ताकि उसमें बहुत ही अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आ जाए। अब इसमें मैंने डाल दिए है ड्राई फ्रूट्स। अंगीठी पर हलवे को अच्छे से भून दिया है और सारा दूध और पानी जल चुका है। अब बारी आती है चीनी डालने की। मैंने चीनी काफ़ी कम ही रखी है क्योंकि नारियल मिलाने के बाद एक काफ़ी अच्छा सा स्वीटनेस इसमें आ गई थी। अब हलवा ऑलमोस्ट बनके रेडी हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी खोया। ये भी आपकी चॉइस पे डिपेंड होता है। खोया मैंने इसमें डाला है ढाई सौ ग्राम और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट डेवलप हो जाता है हलवे में। तो हलवा हमारा बनकर हो गया है बिल्कुल रेडी। आपने देखा कितने आसान तरीके से मैंने हलवे को बना दिया है और मेरे लिए तो ये है बहुत ही आसान रेसिपी। तो आप भी ज़रूर ट्राई करना ये नया तरीका gajarkahalwa बनाने का। तो हमारा टेस्टी सा लाजवाब हलवा है बनकर बिल्कुल रेडी और कढ़ाई में बिल्कुल भी नीचे ये हलवा नहीं लगा था। तो चलिए, बातें तो हो चुकी है बहुत ज़्यादा, अब बारी आती है सर्विंग की। तो मैंने यहाँ पे हलवा परोस दिया है। तो चलिए एंजॉय करते हैं अपना गर्मा गर्म लाजवाब gajarkahalwa.